मुझे निशानी, कुछ जानी, कुछ पहचानी, सुनो आरत की जबानी, हासे तेरे कहानी, हासे तेरे कहानी मुझे नियाराचै यदाया, मुझे नियाराचै यदाया मैं के वाई यह तू, यह तू क्या करेगी है? क्या गालत का मेरे भपीची? क्या गालत का? जिसके साझाट, जिसके साझाट, जिसके साझाट जिन्दिगी बिताने स्वागा देखा था, उस इने नहीं अपनाया मुझे अगर ङसा ही था, तो क्यों बचाया मुझे भगवाय ने, इसा ही मैं देखाया, ासा नहीं बुलते है था क्या, क्या एक रिष्टाग हो जाने से सारे रिष्टे बेमाने हो जाते हैं तुम्हारे लिए क्या, क्या हम सब के कोई माइने नहीं है तुम्हारे लिए जब जब आजाए ने अपनी राधा को याद कि तो हम ही सब ने उसकी उस उमीद को जिन्दा रखा कि उसकी राधा एक न एक में जरूर आएगी राधा एक पल ऐसा नहीं बिता जब हम सब ने तुम्हें यान ना किया हाँ भावी आप आजे भी है कि ना समझी की सजा हम सब को क्यों दे रही है आपके ग्यार हजरी में हम सब ने बहुत दुखों कर सामना किया है और आपका ये चुप रहना हमसे बैदाश नहीं हो रहा आज ये वियाने जो कुछ भी कहा उसे बूल जाएए बूल जाएए तो उस प्यार को याद कर जो तेरे लिए हमारे दिल में देख मैं तुझे कुछ साबित करने की सबती है बागवान खुद देए साक्षी रहे है हमारे लिए हमारे लिए अपनी जिन्दकी को एक मौका देदे मैं तो जिसे वादा करती हूँ मैं इस घर की बहु को दुख के बोश के साथ इस घर के तहली स्पार करने के लिए वजबूर नहीं होने दुखी नहीं होने दुखी मेरा भी शुवास कर मैं हो नहीं अठिक हो जाएगा और फिर रादा अजेबी तुम्हें अपना लेगा बस उसे थोड़ा सा वक्त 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 ही तो काटना है हम सिंदगी में जीने की उपी जीने का पक्सर हम सब खात्म हो गया नहीं पिटा नहीं ऐसा भी बोलते तुम मेरी बेटी है ना हाँ अज तक तुने हमच से काम लिया मैं तुझे इस तरसे हाद में दूए समझ दो कि ये तेरे जिंदगी के इंप्लान का अखरी बड़ावर हाँ कुछ नहीं होगा मैं हो लगा तेरे साथ मैं उसे सच्छा होगी तो वेकर बदकर विश्वासर सब सब ठीक हो जाएगा सब ठीक हो जाएगा सब ठीक हो प्रुण नहीं हो सब प्रुण मैं जाएगा साथ प्रुण सुछ प्रुण हुआ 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 है तुम सब लोग चाहे कुछ भी को लगिए मैं उस औरत को अपनी राधा का दर्चे अभी नहीं दूँ मेरी राधा जिन्दा है और वो अपने अज़े के पास जरूर आई नहीं है वो मेरा प्याद उसकी आपों में मुझे मेरी राधा नज़र नहीं आदी उसके आइसासों मेरी राधा शामिल नहीं है और यह पास तरिफ मैं मैसेश को अपना है मैं हक्कीका चांग का उसंज़ना जिसे अपनाने के लिए तुम लोग मुझे मश्कूर कर रहें लिकिन पताने पताने तुम लोग ने गैसे यकीन कलिया उस अज़नभी पादा अज़र जिस राधा के लिए तुम आज तक इंतिजार करते रहें आज अज़र वही राधा कुमारे सामिय की तो तुम ने उसको अज़नभी कहा दिया आगार है वो मेरी लिए अज़र आप तो सब के तो खड़ते हैं सब के तकलीफों को दूर करते हैं इराधा के साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं आप क्या उसके दुखों से उसे कभी छुटकारा नहीं मिलेगा इसी क्या करती होगी राधा से ऐसी कौन सी भोलो गई ऐसी क्या करती होगी बगवा राधा तो जैसे बहुत प्यार करती और गड़ी उस पर विश्वास करती रही एक पर के लिए उसको अपने मत से दूर देखियो पादाची पादाची नहीं उसे नहीं पेच्चारा उसका वहीं प्यार से दूर होगा बगवा यसद प्यूर्ड बखवर राधा के साथ इसक्यों में बगवा प्रफ़ाइब किजिये बगवार, इसके बदद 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 किजिये बगवार, इसके मैं जी, मेरे खैल से रादा को थोड़ा अराम कर लेने देना चाहिए. इतना कुछ हो चुका है. उसे सोचने सनुजने का वक्ती नहीं मिला है. थोड़ा सा अराम कर लेकी बहतर फ्यू करेकी. हाँ, बेटान थोड़ा सा अराम कर ले. ठख गई होगी ना, बहुत ठख गई हो, अब तो जीना पे नहीं चाती है, ऐसे क्यों कह रही है तो, जिन्दी की रूट काई है मुझ से, जेहन से जीने का, मा का कहा देगी, तो मुझ सो, ने को लगगे लास्ती है. अरे पगली, जिन्देगी तुझ से नहीं रूठी, ये तुम मेरे बेटे की ना समझे है, मेरे बेटे की भूल है जो अपनी जिन्दगी को अपने में से इंकर कर रहा है, पर तु तो मेरी बहदूर बेटी है ना, मेरे घर का नसीब, पर तु अपने आपको बद नसीब कह रही है, जिन्दगी में तुम्हें जितरा कुछ सहा है ना, मेरा यकिन मन, भगवान तुझे तो उसे दुखनी खुश देगा तो चिंदा मत कर कि तेरा परिवार है हम सब तेरे साथ है मैं तेरे पास हूँ तेरा परिवार तेरे साथ है और हमेशा रहेगा तेरा परिवार तेरे साथ है तेरा परिवार तेरे साथ है मामी जी सब कुछ ठीक तो है न कुछ भी ठीक नहीं है और ठीक हो भी कैसे सकता है जब मेरा ही बेटा अपने किसमत बिगाने पर तुलाया हूँ तो ठीक कैसे हो सकता है रादा सो रही है पर मैं जानती हूँ जिस सहरे के उमीद से वो इस घर में आई थी वो सारा उसे नहीं मिला नहीं मिला मामी जी रादाने कभी सोचा भी नहीं होगा ऐसा उसके साथ हो एक तरफ अपनों के बीच होने के खुशी भी है तो दूसरी तरफ अजय का वेपरायपन उमीद तो मैंने भी नहीं की थी क्याजय ने राधा को जो दुख दिये है उस बात को लेकर वो आज तक अपने आपको माफ नहीं कर पाया वो दोबारा उसके दुख का कारण बने का आज इतने दिनों बात मेरी बीचे अपने खर लाट कर रही है मैंनी चाहती कि उसे यहाँ कोई तकलीफ हो इतने दिन तक घर से बाहर रही है किस हाल में रही है उसने कैसे समय बिताया यह जाने का मौका भी नहीं मिला पताने मेरी बेटी किस हाल में रही होगी मामी जी आपने राधा के तो हिम्मत पढ़ा दी लेकिन अब हम सब को हिम्मत से काम लेना होगा अजय की बेरुखी के बाहत राधा वो सहारा हम सब में ही ढूण देगी और हमें उसका वो सहारा बनना पड़ेगा चलो अभी तु वो आराम कर रही है जब वो अपने आपको संभाल पाएगी तब उसके आप पीते भी सुनेगे शायद शायद उसका कुछ दुख कम हो जहे अब हम उसका दुख नहीं समझेगे तो और कौन समझेगा और चहां तक अजय का सवाल है ममी जी तो हैरान है मुझे उस बात पर कि अजय राधा को नहीं पहचान पाए वो अजय जो जो हर पल उसकी यादों में जिया करता था आज जब वो हकिकत उसके सामने आई तो अजय नहीं उसके अस्तीत्व को जुठला दिया राधा की जिस चली को अजय ने अपने मन में बसा रहा है वो पत्म हो चुकी है इस बात को शायद अजय मानने के लिए अब तक नयार नहीं है देखे मामी जी राधा मा बनने वाली है हमें उसका बहुत खयाल रखना पड़ेगा अगर हम ही दुखों के अंदेरों में खो गए तो उसे और उसके आने वाले बच्चे को खुश्यों का संसार कैसे देपाएंगे तुम टे क्यारियो देखानी इस खर की बहु को और इस खर की चिरा को खुश्या देने के जिम्मेदारी अब मेरी है तेरी कहानी हो तुम्हारी बूटानुप से ले चेंना चाई mahdoll Iranian जिसके आने से सिर्स अबाएंगे को तुम्हारी बोच्अमे तुम्हार कर णिले कार, कुछ नहीं अधिकिता हूद गिनी प्यार किया है उस उनसाने बहुत पाइव लाग्ष कहती हूँ नेए तो आज इसको सारी हकिकत बताओ तो इस छूट को पहने काव अगर आज तुने नहीं गया तो इस खनान की बच्ची कुछी खुश्यादों से जिल जाए इसे तहने कि सब हाथ से निकल जाए पीस अगवान के इन सब को सच बता दो का मैं मैं अगीकर जानना जाएं पुनाद बोलो यह सच है मैं ही राणां का पहला प्यार प्रजे सो पहले राणतर की साधी ही मेरे साथ भी किया सोच रही हो माम मैंने सुचा था जब राणाभावी घर वापेस आएंगी ता मैं अंसे सारे सवाल करूंगी मैं उनसे पूछूंगी कि आपने जूट का सहारा क्यों लिया सब कुछ जानते हुए भी मुझे करन के बारे में कुछ भी क्यों नहीं बताया लेकिन अब अब वो सारे शिक्वे वो सारे गिले अपने अपर मिछ चुके हैं अब आदाभावी के मेरे पास होते हुए भी मेरे मन से उनके लिए हर सवाल मिछ चुका है ऐसा इसलिए हो रहा है कि लदा सच्चाई की परचाई है उसे सच्चाई कर भी चुपाई नहीं थी उसरे सच्चाई लिटा को पता के थी और वो चाहती थी खे हम भी ये सच्चाई जान दें लेकिन ललीदा ने उसे रोप दिया था ये कहकर कि जिन रिष्टों के माईने ही उन रिष्टों के सच्चाई बता कर अजिवार को ठेस की पहुचा है उस वक्त हाला कुछ और थे राधा अपने सच्चाई बता पाती इससे पहले आज़े के शक्क के खेरे ने उसे उसे ऐसे खेंग लिया कि वो घर से बार कदम रखने पर मच्पूर हो लिए राधा के जिन्दगी में सिर्फ एकी नाम शामल था और वो है अज़े माना के राधा को आज़े पहचा नहीं पा रहा पर मेरा मन कहता है और मेरा मन कहता है माम मैं राधा पावी को कितना गलत समझती थी लेकिन आप अपने वने कोई दुख नहीं पहुचा नहीं चाहती राधा को आज हमारे प्यार की हमारे अपने पन की जरूरत है तुम्हारी रजरों में भी अब राधा गुनेगार नहीं है राधा की सारी सक्चाई तुम्हारे सामने है और मैं नहीं चाहती कि तुम राधा को गुरा समझो आपसी रंजीशों में जिंदगी कब अपने हाथों से निकल जाती हमें पता भी नहीं चाहता हमारी छोड़ी छोड़ी गलत परिया हमें कब एक गुसरे से बूड़ करते हैं हम समझ भी नहीं पाते हैं इसलिए मैं चाहती हैं कि जब तक हमारी जिन्देगी है हम एक दुसरे का साथ ले कभी किसी को तकलीफ ना पहुंचा रहा है आज रादा को हमारे प्यार की हमारे सहारी की जबरत है और मैं हर हाल मेरा दख सहारा बना जाए झाल